हालेलुया। सभी भाई बहनों को मेरी ओर से जय मसीह की। मैंने पहले भी ट्राई की थी, लेकिन क्योंकि फ़ोन पर था इसलिए बीच में कॉल आ गई और डिस्कनेक्ट हो गया। सो प्यारे जी, जो आज मैं एक ख़ास विषय पर आपसे बात करना चाहता हूँ और मेरे ख्याल से इस पर काफ़ी लोग डिबेट भी करेंगे, लेकिन जो बुद्धिमान होंगे वो बहुत जल्द समझ जाएंगे, क्योंकि कलाम कहता है बुद्धिमान के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। सो विषय है कि कुछ ऐसे शब्द हैं जो सिर्फ खुदावंद खुदा के लिए ही इस्तेमाल हो सकते हैं, इंसान उन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकता। जैसे मेरा नाम इकबाल गिल है, मैं अपने नाम के आगे अगर गॉड इकबाल गिल लगाऊं तो आप लोग एक्शन लोगे एकदम से। अगर मैं अपने नाम के आगे लॉर्ड इकबाल गिल लगाऊं तो भी आपको ऐतराज़ होगा। अगर मैं अपने नाम के आगे सर्वशक्तिमान लगाऊं तो भी आप ऐतराज़ करेंगे। अगर मैं अपने नाम के आगे यहोवा लगाऊं तो भी आप ऐतराज़ करेंगे, क्योंकि कुछ शब्द हैं जो सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर के लिए ही इस्तेमाल किए जा सकते हैं। मत्ती की इंजील उसका तेईस अध्याय उसकी आठ वर्ष में लिखा है कि तुम रब्बी ना कहलाना, क्योंकि ये शब्द सिर्फ खुदा के लिए ही इस्तेमाल हो सकता है। नीचे जाकर दसवीं आयत में लिखा है कि तुम स्वामी भी मत कहलाना, तुम्हारा एक ही स्वामी है, वो मसीह है। सो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो सिर्फ खुदा के लिए ही इस्तेमाल हो सकते हैं, इंसान उन्हें इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो ऐसे ही सैकड़ों शब्दों में एक शब्द जो खुदा के लिए इस्तेमाल होता है वो है Reverend. Reverend का मतलब है भय योग्य, वो जिससे इंसान को डरना चाहिए, वो जिसकी इंसान को इज्जत करनी चाहिए, वो जिसकी इंसान को परस्तिश करनी चाहिए। सो Reverend का मतलब है भय योग्य। ज़बूर उसका 111 उसकी नौ आयत में हम लोग पढ़ते हैं, वहाँ पर लिखा है कि उसके नाम के बारे में कि वो पवित्र है और भय योग्य है। सो भय योग्य शब्द, Reverend शब्द जो है वो सिर्फ परमेश्वर के लिए इस्तेमाल होने वाला शब्द है। लेकिन बहुत समय पहले किसी ने इस शब्द को इंसान के लिए इस्तेमाल किया, आहिस्ता आहिस्ता ये एक रिवाज बन गया और अक्सर प्रचारकों ने अपने नाम के आगे इस शब्द को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। जो आज कर रहे हैं उनकी गलती नहीं, क्योंकि चलन चल गया है, इसलिए पता ना होते हुए वो कर रहे हैं।
लेकिन इस शब्द का अर्थ है भय योग्य। अगर तो आप भय योग्य हो तो फिर अपने नाम के आगे आप इस शब्द को इस्तेमाल करो। लेकिन याद रखना, अगर भय योग्य हो तो फिर आप परमेश्वर हो। और कलाम कहता है तुम रब्बी मत कहलाना। इंसान रब की जगह नहीं ले सकता। सो Reverend शब्द यानी कि भय योग्य। सो आज जो डिबेट करते हैं वो कहते हैं जी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो मेन डिक्शनरी है उसमें जाओ, उसमें देखो कि इसके क्या क्या मतलब हैं, आप सिर्फ एक मतलब को मत लो। तो अजीजों, मैं बताना चाहता हूँ बाइबल का इतिहास हज़ारों साल पुराना है और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी इतनी पुरानी नहीं है। और वो जो डिक्शनरी है वो इंसानों द्वारा ही तैयार की गई है और उसमें वही चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं, बताई गई हैं जो अक्सर दुनिया में चलती हैं। तो जब Reverend शब्द जो है लोगों ने अपने लिए इस्तेमाल करना शुरू किया तो आखिरकार उस ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में भी उनको लिखना पड़ा कि Reverend के क्या क्या मतलब हैं। उनमें उन्होंने एक शब्द लिखा हुआ है कि प्रचारकों की एक उपाधि। सो प्रचारकों की एक उपाधि जब उसमें वो पढ़ते हैं तो वो कहते हैं नहीं जी, ये तो बिल्कुल आप गलत बोल रहे हो, Reverend का मतलब सिर्फ भय योग्य नहीं होता, पास्टरों की एक उपाधि भी होती है, सेवकों की एक उपाधि भी होती है। तो अजीजो, मैं बताना चाहता हूँ डिक्शनरी इंसान द्वारा लिखी गई, खुदा द्वारा नहीं। और डिक्शनरी में वही शब्द इस्तेमाल किए गए हैं जो दुनिया अक्सर करती है। लेकिन बाइबल में जो खुदावंद खुदा के लिए शब्द इस्तेमाल किए गए हैं वो पाक रूह की प्रेरणा से खुदा के लेखकों ने उन बातों को लिखा है। सो खुदा के लिए खुदा की प्रेरणा से Reverend शब्द जो है वो इस्तेमाल हुआ है, जिसका अर्थ है भय योग्य। सो जो आज प्रचार करने का मन बनाए बैठे हैं, मैं उनसे मुखातिब होकर कहना चाहता हूँ कि आप इस शब्द को कृपया अपने लिए योग इस्तेमाल मत करें। <clears throat> जो कर रहे हैं, अगर तो अज्ञानता के कारण कर रहे हैं तो सही बात को मानना कोई गलत नहीं होता। उन्हें भी चाहिए कि वो इस बात की गहराई को समझते हुए अपने नाम के आगे इस शब्द को इस्तेमाल करना बंद करें, क्योंकि अगर वो इस शब्द को इस्तेमाल करते हैं तो दुनिया को वो ये बताना चाहते हैं कि वो भय योग्य हैं, और भय योग्य सिर्फ एक परमेश्वर है, उसी का डर मानना चाहिए। इसलिए कोई भी इंसान इस शब्द को इस्तेमाल ना करे, क्योंकि ये बाइबल की मुखालफत है, खुदा की मुखालफत है, और इसमें हमारी अज्ञानता जो है वो दुनिया में ज़ाहिर होती है। सो मैं यही अंत में बस शॉर्ट में कहना चाहूँगा कि Reverend शब्द इंसान के लिए नहीं, जैसे गॉड शब्द इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता, लॉर्ड लफ्ज़ इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता, इलोही शब्द इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता, खुदा शब्द इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता, वाहिद गुरु शब्द इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता, सर्वशक्तिमान शब्द जो है वो इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। अल्फ़ा ओमेगा शब्द इंसान अपने लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता। ऐसे बहुत सारे शब्द जो सिर्फ परमेश्वर के लिए हैं, उनमें एक शब्द है Reverend शब्द। सो मैं जो मसीह में तरक्की कर रहे हैं, उन्नति कर रहे हैं, उन सभी को इस बात से आगाह करना चाहता हूं कि आप लोग कृपया इस शब्द को अपने लिए इस्तेमाल ना करें। कहीं ऐसा ना हो कि कोई इंसान आपके आगे लगे हुए इस शब्द को देखकर आपकी ही आराधना और आपकी ही पूजा करने लगे, क्योंकि जब आप लिखते हो कि मैं Reverend हूँ तो इसका सीधा मतलब है कि आप भय योग्य हैं। सो भय योग्य सिर्फ खुदावंद खुदा है, इज्जत महिमा जलाल उसी को मिलना चाहिए। सो खुदा आप सबको आशीष दे, बरकत दे। और मैं बस अंत में यही कहना चाहूँगा, ये शब्द कोई भी इंसान अपने लिए इस्तेमाल ना करे। अगर अज्ञानता के कारण कोई कर रहा था तो कृपया इस शब्द को अपने नाम के आगे से हटा दें। God bless you. खुदा आपको बहुत आशीष और बरकत दे। जय मसीह की।